NDA गठबंधन Rajasthan में कुछ बिखरता सा नजर आ रहा है। Rajasthan के बाहर जो पार्टियां भारतीय जनता पार्टी के साथ चुनाव लड़ती हैं, वही पार्टी आज Rajasthan में BJP के उम्मीदवारों के सामने अपने उम्मीदवार खड़े कर रही हैं। नमस्कार, मेरा नाम है कुणाल और आप thinQ360 देख रहे हैं। NDA गठबंधन में शामिल jannayak janta party, जिसके सुप्रीमो हैं दुष्यंत सिंह चौटाला, जो कि हरियाणा के उप मुख्यमंत्री हैं, लोक जनशक्ति पार्टी जो कि रामविलास पासवान की पार्टी है और अभी उनके बेटे Chirag Paswan इस पार्टी को चला रहे हैं, और शिवसेना में शिंदे गुट ने उम्मीदवार खड़े करने शुरू कर दिए हैं। तीनों दलों की BJP के साथ सीट शेयरिंग को लेकर बातचीत नहीं बन पाई है। और जब thinQ360 ने शिवसेना के Rajasthan प्रभारी चंद्रराज सिंघवी से बातचीत की थी, तब चंद्रराज सिंघवी ने बड़े दमखम के साथ कहा था कि शिवसेना आने वाला चुनाव भारतीय जनता पार्टी के साथ लड़ेगी।
आने वाले समय में भाजपा और शिवसेना साथ में चुनाव लड़ेंगे?
साथ ही है।
जी सर।
ये तो नरेंद्र मोदी का आप वक्तव्य सुनो, उन्होंने बोला NDA का हर घटक साथ है, चाहे वो छोटा है या बड़ा हो, हम NDA के घटक हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
अगर इससे कोई इनकार करता है तो उस आदमी की बुद्धि शून्यता पर मुझे दया आएगी। मुझे तो आश्चर्य होता है जब बार बार मैं सुनता हूँ, मैं तो भाजपा को कहना चाहिए कि Rajasthan का चुनाव NDA लड़ रही है, चाहे इसमें दुष्यंत की पार्टी हो, चाहे हमारी पार्टी हो, चाहे भाजपा हो। एक तरफ तो इंडिया के छोटे मोटे टुकड़े मिलकर टीम बना रहे हैं, हम क्यों नहीं कहते कि हम NDA हैं और हम NDA के घटक हैं, हमारा हक है, हम NDA का साथ देंगे, हम भाजपा का साथ देंगे, भाजपा का सरकार बनाएंगे, कांग्रेस का पलायन करेंगे, कांग्रेस को विदा करेंगे। लेकिन विदाई भी हम इतनी बुरी तरह से करना चाहते हैं कि आगे दस पंद्रह साल तक कांग्रेस सर न उठाए।
तो सर क्या
पर BJP ने तीनों दलों के लिए सीट छोड़ने से साफ इनकार कर दिया है। ऐसे में जेजेपी ने पहली लिस्ट में छह प्रत्याशियों का ऐलान कर दिया है, जिसमें सूरतगढ़ से पृथ्वीराज मील, फतेहपुर से नंदकिशोर, दाताराम दातारामगढ़ से डॉक्टर रीटा सिंह, खंडेला से सरदार सिंह आर्य, कोटपुतली से रामनिवास यादव और भरतपुर से डॉक्टर मोहन सिंह को अपना प्रत्याशी बनाया है। जेजेपी हरियाणा में BJP के साथ सरकार में है, जबकि Chirag Paswan की लोक जनशक्ति पार्टी का बिहार में BJP के साथ गठबंधन है। इसी प्रकार महाराष्ट्र में BJP की सहयोगी शिवसेना शिंदे गुट के उम्मीदवार राजेंद्र सिंह गुड़ा के सामने BJP ने शुभकरण चौधरी को अपना उम्मीदवार बनाया है। सियासी जानकारों का कहना है कि तीनों दल भले ही BJP को बहुत ज़्यादा नुकसान नहीं पहुंचाएंगे, लेकिन कई ऐसी सीटें हैं जहां यह दल हार जीत की भूमिका तय कर सकते हैं। Rajasthan में जाट बाहुल्य इलाकों में हरियाणा की जेजेपी का खासा प्रभाव माना जाता है। Devilal, जो कि ताऊ के नाम से प्रसिद्ध हैं, उन्होंने एक समय पर वीपी सिंह के कार्यकाल में उप प्रधानमंत्री का पद भी त्यागा है और चौधरी देवीलाल सीकर से चुनाव लड़ चुके हैं और दो बार सांसद भी रह चुके हैं, जबकि जेजेपी के अध्यक्ष अजय सिंह चौटाला दांता रामगढ़ से विधायक रह चुके हैं। जेजेपी ने कुल 30 सीटों पर उम्मीदवार खड़े करने की घोषणा की है। ऐसे में सियासी जानकारों का कहना है कि जेजेपी सीटें जीत सकती है, जबकि आधा दर्जन सीटों पर सीधे तौर पर BJP को नुकसान भी पहुंचा सकती है। फतेहपुर से जेजेपी उम्मीदवार नंद किशोर महरिया और दांता रामगढ़ से उम्मीदवार डॉक्टर रीटा सिंह काफी मजबूत स्थिति में हैं। अब ये सभी छोटे दल BJP को कितना नुकसान पहुंचाएंगे, इस तरह के तमाम अपडेट्स आपको thinQ360 पर मिलते रहेंगे। बस आप हमारे पेज को सब्सक्राइब कर लीजिए। धन्यवाद।